सर ये पिक्सल नाइन चाहिए रिव्यू बनाने के लिए।
मैडम पिक्सल फोन्स आप Indians के लिए नहीं है।
क्यों सर, ऐसा क्या हुआ? आप ऐसा क्यों बोल रहे हो?
मैडम आप लोगों को सॉफ्टवेयर और परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन से कोई मतलब नहीं है। आप लोगों को तो बस अनटुटु स्कोर और गीकबेंच स्कोर से मतलब है, जो आपको इस फोन में अच्छे दिखेंगे नहीं।
सर ऐसा नहीं है, हर कोई छपरी सोच वाला नहीं होता है। गीकबेंच सिक्स जैसे स्कोर्स देखने पर फोन की मैक्सिमम पावर का पता चलता है बस। और कितने लोग ऐसे हैं जो किसी फोन की मैक्सिमम पावर तक उसे यूज करते हैं? कोई भी नहीं। सर फैक्ट ये है कि ज्यादातर लोग आज की डेट में अनटुटु स्कोर का शिकार हो चुके हैं और उनको लगता है कि अनटुटु स्कोर अच्छा है तो फोन अच्छा है, और अगर अनटुटु स्कोर बेकार है तो फोन भी बेकार है। और सर मेरे चैनल पर बेस्ट यूजर एक्सपीरियंस देने वाले फोन पर फोकस किया जाता है, ना कि बेंचमार्क स्कोर्स देने वाले फोन पर।
फिर भी मैडम इस फोन के स्कोर्स देखकर आप लोगों को ये फोन एकदम घटिया ही लगेगा और मैं नहीं चाहता इस फोन को ऐसे लोग बाय करें जो इसकी वैल्यू नहीं समझ सकते। आप एक काम करो, आप अपने व्यूअर्स को I Q twelve को ही बेस्ट बोल दो, सब खुश हो जाएंगे और आपको कोई वोमेन लिख कर कमेंट भी नहीं करेगा। और इस फोन की तारीफ करोगे तो फिर अनटुटु स्कोर वाले आपको नेगेटिव कमेंट्स करने लगेंगे।
सर कमेंट से मुझे मतलब नहीं है, मुझे मेरा काम करना है। और वैसे भी मेरे चैनल पर ऐसे बहुत से लोग हैं जो पिक्सल लवर्स हैं और इसकी वैल्यू को भी समझते हैं। आप तो मुझे बस ये फोन दे दो और मुझे इसका First Impression वीडियो बनाने दो। तो ये है Google Pixel 9 और मुझे इस फोन से बहुत उम्मीदें हैं कि ये फोन इस साल का बेस्ट यूजर एक्सपीरियंस वाला फोन होने वाला है। शुरुआत में इसकी प्राइसिंग से करूंगी। मैंने ये फोन सत्तर हजार में खरीदा है। प्राइस इसकी अस्सी हजार है, जहां मुझे पांच हजार का बैंक डिस्काउंट मिला और पांच हजार का एक्सचेंज बेनिफिट का फायदा लिया। एक्सचेंज ऑफर का फायदा लेने के लिए पहले तो मैंने फ्लिपकार्ट से Redmi 13C बाई किया साढ़े सात हजार का, जिसका एक्सचेंज ऑफर बारह हजार दो सौ पचास मिला। तो उस तरीके से ये फोन मुझे सत्तर हजार में मिला। तो शुरुआत इसकी क्विक Unboxing से करते हैं। इस बार गूगल ने अपनी पैकेजिंग कंप्लीटली चेंज कर दी है और ये environmental friendly completely paper packaging है। फोन या ऑलरेडी बाहर है बॉक्स से, तो बॉक्स में हमें फोन मिल जाता है, type C to type C data cable मिल जाती है और साथ में यहाँ कुछ डॉक्यूमेंटेशन और सिम इजेक्टर टूल। तो ये है मेरा पिक्सल 9 जो कि मैंने पोर्सलिन कलर में मंगाया है। इसमें तीन कलर और अवेलेबल हैं जो कि आप फ्लिपकार्ट पर चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसकी डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से शुरुआत करती हूँ। लोगों का मानना है कि गूगल के फोन उसके कैमरास की वजह से जाने जाते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि गूगल के फोन्स को उसके यूनिक एंड प्रीमियम डिजाइन की वजह से भी जाने जाना चाहिए। गूगल की अब तक की जो भी सीरीज रही है पिक्सल 8 तक, वहां हर सीरीज में एक कूल एंड प्रीमियम डिजाइन मिली है और अब ये पिक्सल 9 सीरीज भी एक अच्छी डिजाइन के साथ लॉन्च हुई है। यहाँ कैमरा बम को अब पिल शेप डिजाइन में कर दिया गया है, जो कि पहले की सीरीज तक फ्रेम से ही अटैच रहता था।
ओवरऑल डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम है और इसे यूज़ करने में काफ़ी अच्छी फीलिंग आएगी। बिल्ड इसका एकदम सॉलिड लग रहा है। पिक्सल 8 की तरह हल्का फील नहीं हो रहा। यहाँ बैक में ग्लास यूज़ किया गया है, जहाँ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन मिलता है फ्रंट एंड बैक दोनों साइड में, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एल्यूमिनियम फ्रेम यूज़ किया गया है और ये फ्रेम कॉर्नर से राउंडेड है, जिससे इसके यूज़ करना बहुत ईजी और कंफर्टेबल लग रहा है। मैट फिनिश के साथ फ्रेम प्रीमियम भी लग रहा है। पिक्सल फ़ोन में पावर बटन ऊपर होता है और वॉल्यूम बटन नीचे। यहाँ टॉप पर माइक्रोफोन मिल जाता है और लेफ़्ट साइड प्लेन। नीचे की साइड में टाइप सी पोर्ट है, स्पीकर ग्रिल, माइक्रोफोन और सिम कार्ड ट्रे और यहाँ हम एक नैनो सिम यूज़ कर सकते हैं। इसका टाइप सी पोर्ट 3.2 है। तो ओवरऑल मुझे इसकी डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम एंड स्ट्रॉन्ग लगी है। अब अगर इसकी डिस्प्ले की बात करूँ तो यहाँ 6.3 इंच की full H D plus OLED display मिल जाती है, जहाँ H D R brightness 1800 nits की है और पीक ब्राइटनेस 2700 निट्स की। इस डिस्प्ले की जितनी तारीफ़ करूँ ना, उतनी कम है। अब तक मैंने जितने भी फ़ोन इस बजट में यूज़ किए हैं, मुझे ये डिस्प्ले उन सबसे बेस्ट लगी है, जहाँ डिस्प्ले के कलर, शार्पनेस, डिटेल सब एकदम परफेक्ट है। यहाँ H D R ten plus का सपोर्ट भी मिलता है। डिस्प्ले काफ़ी स्मूथ है, ब्राइट एंड ब्यूटीफुल है। बेजल्स भी यहाँ काफ़ी यूनिफॉर्म है और ये एक फ्लैट डिस्प्ले है तो यहाँ मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहने वाला है। मल्टीमीडिया से रिलेटेड होते हैं स्पीकर्स, तो यहाँ डुअल स्पीकर्स हैं जो कि काफ़ी लाउड एंड क्लियर है। यहाँ इस साउंड क्वालिटी से आप इसका आइडिया लगा सकते हैं। तो overall display and sound quality यहाँ टॉप नॉच है। ये एक फ्लैट डिस्प्ले है जिस पर टेम्पर्ड ग्लास इजीली लग जाते हैं और इसके लिए मैंने ऑलरेडी Spigen कंपनी का ये टेम्पर्ड ग्लास मंगा लिया है, जो कि बेस्ट रहता है और मैं अपने हर फ़ोन और टैबलेट के लिए इसी कंपनी के टेम्पर्ड ग्लास यूज़ करती हूँ। अब अगर इसके सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो पिक्सल के फ़ोन में स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है और ये फ़ोन एंड्रॉइड 14 के साथ लॉन्च हुआ है और ये तो सभी जानते हैं कि एंड्रॉइड में बेस्ट यूआई पिक्सल की ही है और इस फ़ोन के एनिमेशंस भी सुपर स्मूथ है। इस फ़ोन के एनिमेशंस भी सुपर स्मूथ है। यहाँ ना तो कोई फालतू का एड मिलेगा और ना ही कोई फालतू का ब्लोटवेयर। इस फ़ोन को सात साल के सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेंगे और सात साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट। तो सॉफ्टवेयर के पॉइंट से भी ये फ़ोन सबसे आगे है। रही बात इसके सॉफ्टवेयर फीचर की, तो वो मैं इसके रिव्यू वीडियो में कंप्लीट कवर करूँगी। लेकिन ये फ़ोन बेस्ट एआई यूज़ वाला फ़ोन है, इतना तो एकदम क्लियर है। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो यहाँ गूगल का टेंसर जी फोर चिपसेट मिलता है, जिसका नाम सुनते ही काफ़ी लोग इसे बुरा बोलने लगे हैं। ऐसे लोगों के पास ना तो ये फ़ोन है और ना ही वो इसे खरीदेंगे।
वो लोग बस खुद को खुश करने के लिए टेंसर जी फोर की बुराई करते रहेंगे। बट मैंने पिक्सल 4 से पिक्सल 8 सीरीज तक सभी फोन यूज किए हैं और उन फोन के बेस पर बोल सकती हूँ कि मुझे इस प्रोसेसर से कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। अब सेम यहाँ भी मैंने इसे अभी ज्यादा यूज तो नहीं किया है, लेकिन इतना जरूर बोलूंगी कि इस प्रोसेसर से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। हाँ, उन लोगों को हो सकती है जो गीकबेंच 6 स्कोर्स पर ज्यादा बिलीव करते हैं। बाकी इसकी परफॉर्मेंस की डिटेल में बात इसके रिव्यू वीडियो में करूंगी। अब अगर इसकी बैटरी की बात करूं तो यहाँ 4700 mAh की बैटरी कैपेसिटी मिलती है। लोगों की काफी कंप्लेंट्स रहती हैं कि गूगल के फोन में बैटरी अच्छी नहीं मिलती और फोन काफी हीट भी करते हैं, लेकिन मेरे यूसेज में मैंने अभी तक ऐसा कभी फील नहीं किया। हाँ, फोन थोड़ा बहुत हीट करता है तो ये भी क्लियर कर दूं कि अब तक ऐसा कोई भी फोन नहीं है जो हीट ना करता हो, लेकिन ये फोन अभी तक बिल्कुल भी हीट नहीं किया है। इस फोन की बैटरी लाइफ भी काफी अच्छी है और ये मैं उन बैटरी टेस्ट के बेस पर बोल रही हूँ जो काफी यूट्यूबर्स ने यूट्यूब और ट्विटर पर शेयर किए हैं। मुझे कुछ दिन ये फोन यूज करने दो, फिर मैं इसका स्क्रीन ऑन टाइम भी शेयर करती हूँ। अब उस पॉइंट की बात करते हैं जिसके लिए गूगल के फोन हमेशा नंबर वन रहते हैं और आज भी हैं, वो है कैमरास। यहाँ 50 प्लस 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप मिलता है, जिससे फोटोज की क्वालिटी बहुत शानदार है, फिर चाहे नॉर्मल मोड से ली गई फोटो हो या फिर पोर्ट्रेट मोड से, हर एक फोटो में कलर्स, डिटेल, शार्पनेस काफी अच्छी है। और यही सेम चीज वीडियो क्वालिटी में भी है, जहां वीडियोस में स्टेबलाइजेशन भी काफी अच्छा है। फ्रंट में यहाँ 10.5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, फिर चाहे वो पिक्चर्स में हो या फिर वीडियो क्वालिटी में, दोनों ही एक नंबर है। बाकी आप इन सैंपल से आइडिया लगा सकते हैं। इस फोन में IP68 की वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट की रेटिंग मिलती है और यहाँ अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, जिसकी स्पीड काफी फास्ट एंड रिलायबल है। तो ये फोन में मुझे अभी तक कोई भी नेगेटिव पॉइंट नहीं दिखा है, लेकिन हो सकता है काफी लोगों को इस वीडियो में नेगेटिविटी दिखे कि मैंने इसमें सब अच्छा ही बोला है। नेटवर्क क्वालिटी यहाँ बहुत सही है, किसी भी टाइप का नेटवर्क इशू नहीं है। नेटवर्क स्ट्रेंथ एयरटेल पर हो या फिर वीआई पर बहुत सही है। कुछ लोग अभी भी रोएंगे कि टेंसर जी फोर के स्कोर्स देख लो, एकदम घटिया है। तो जो लोग इस फोन में इंटरेस्टेड हैं वो इसे बाय करें बिना कुछ सोचे। और ये भी क्लियर कर दूं कि मुझे जो बेस्ट लगा है वही मैंने इस वीडियो में बोला है, बाकी इसके रिव्यू वीडियो में जरूर कवर करूंगी। आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस हैं इस फोन को लेकर आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, जिससे मैं उसे रिव्यू वीडियो में कवर कर सकूं। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद एंड टेक केयर।